Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैंने पोर्ट्रेट वर्क किया है ऑयल पेंटिंग में। तो ये कैनवास पे मैंने पहले पेंसिल से स्केच खींचा, फिर उसके बाद लिनसीड ऑयल और बर्न सियाना कलर से आउटलाइन पे वर्क किया और फिर उसके बाद स्किन टोन के लिए मैंने बर्न सियाना वाइट कलर और रेड और हल्का सा उसमें येलो कलर के मिक्सचर से स्किन टोन बनाई है। और अब मैं इसको फिनिश कर रहा हूँ। मैंने ब्रश पे वाइट कलर और हल्का सा रेड कलर का मिक्सचर लिया है और उससे मैं धीरे धीरे पार्ट्स पर ब्लेंड कर रहा हूँ। आई के नीचे वाले पार्ट पर मैंने ब्रश से ब्लेंड किया है और अब मैं पतला सा ब्रश ले ले रहा हूँ ज़ीरो नंबर का और इससे मैं जहाँ जहाँ गैप्स हैं उसको फिलअप कर रहा हूँ वाइट कलर से। लाइंस को और थोड़ा सा पतला बना रहा हूँ। तो इसके आसपास मैंने वाइट कलर और हल्का सा रेड कलर का मिक्सचर लिया है। अब नोज़ के नीचे वाले पार्ट पर भी मैं ब्रश वर्क कर रहा हूँ इस जगह पर। तो वाइट कलर से मैं इस पार्ट पर ब्लेंड कर दे रहा हूँ और शेप में जहाँ थोड़ी सी कमी है उसको भी पूरी तरह से ठीक कर रहा हूँ। तो फिनिश या फिर लास्ट में जब हम वर्क करते हैं तो वाइट कलर का यूज़ और बाकी अदर कलर का यूज़ करते हैं। बैकग्राउंड पे मैंने बर्न सियाना ब्लू और वाइट का मिक्सचर से बैकग्राउंड दिया है। मैं आइस वाले पार्ट पर अच्छी तरह से डिटेलिंग कर रहा हूँ और बाकी जो कलर्स हैं उससे मैं ब्लेंड कर रहा हूँ। कान कान वाले पार्ट को थोड़ा सा डिटेल दे रहा हूँ वाइट कलर से और उसके बाद बीच में मैंने यहाँ पर क्रिम्सन लेक कलर का यूज़ किया है। तो दूसरी तरफ भी मैं कान पे वाइट और क्रिम्सन लेक कलर का यूज़ किया है।
अब नीचे लिप्स वाले पार्ट पर इस जगह पे मैंने वाइट कलर का यूज़ किया है और आईब्रो के ऊपर भी मैंने वाइट कलर से डिटेलिंग की है। तो इस तरह से मैं यहाँ पे वाइट और रेड कलर के मिक्सचर से और हल्का सा इसको बारह नंबर के ब्रश से, फ्लैट ब्रश से यहाँ पे अच्छी तरह से मिक्सचर मिक्स कर दे रहा हूँ। अभी ये वाइट कलर से मैं यहाँ पर इस जगह पे यूज़ करूँगा और उसके बाद जहाँ जहाँ डार्क है और उसको लाइट करने के लिए मैं वाइट कलर का यूज़ कर रहा हूँ। अब मैं दाढ़ी वाले पार्ट के ऊपर भी यहाँ पे भी वाइट कलर का यूज़ किया है मैंने और हल्का सा उसमें बर्न सियाना कलर का मिक्सचर यूज़ किया है। मैं ब्रश से इसको ब्लेंड कर देता हूँ। और फेस पे मैं सूखे ब्रश से हल्की हल्की ब्लेंडिंग कर दूँगा। अब नीचे गले वाले पार्ट को मैंने वाइट कलर और बर्न सियाना से मिक्सचर से यूज़ किया है और पीछे की तरफ मैं थोड़ा सा डार्क कलर रखूँगा और आगे की तरफ यहाँ पर मैं लाइट कलर करूँगा। तो वाइट और बर्न सियाना के मिक्सचर से मैंने इस इस पार्ट को भी कंप्लीट कर लिया है। अब नीचे की तरफ मेरा आगे की ओर वाइट कलर रहेगा और उसमें पीछे की तरफ मैं इसको मूव करूँगा इस तरह से वाइट कलर को, और मैं पीछे की तरफ भी ब्लेंड कर लेता हूँ इसको। इस तरह से मेरा फेस वाला पार्ट जो है वो लगभग कंप्लीट हो गया है। नीचे गले के दाढ़ी के नीचे थोड़ा सा मैंने और डार्क कर लिया इस पार्ट को। अब मैं जैकेट के ऊपर कलर कर रहा हूँ तो ये पार्ट पे वाइट कलर ऊपर से यूज़ कर रहा हूँ और फोल्ड्स बना रहा हूँ। ये वाइट कलर को मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा। उसके बाद ऊपर बैकग्राउंड पे मैंने ब्लैक एंड ब्लू कलर का मिक्सचर यहाँ पे यूज़ किया है हेयर्स के ऊपर, और हल्का सा रेड भी मिक्स किया है मैंने यहाँ पर। तो थोड़ा सा डार्क बैकग्राउंड में रखूँगा इस पोर्ट्रेट वर्क के लिए। और बालों पे ऊपर की तरफ मैंने वाइट एंड ब्लू कलर का मिक्सचर किया है बालों में चमक लाने के लिए। अब ये फेस जो है मैंने इसी पोर्ट्रेट से बनाया है।